facebook वेबसाइट पर जाएं, अपने वेब ब्राउज़र को खोलें और www.facebook.com पर जाएं। एक नया खाता बनाएं। facebook की होमपेज पर आपको साइन अप सेक्शन दिखाई देगा। निम्नलिखित जानकारी प्रदान करें। पहला नाम और आखिरी नाम, मोबाइल नंबर या ईमेल पता, पासवर्ड, जन्म की तारीख। साइन अप पर क्लिक करें। आवश्यक जानकारी भरने के बाद साइन अप बटन पर क्लिक करके आगे बढ़ें। अपने ईमेल या फ़ोन नंबर की पुष्टि करें। facebook आपसे आपके दिए गए संपर्क तरीके पर कोड भेजकर आपके ईमेल पते या फ़ोन नंबर की पुष्टि करने के लिए कहेगा। अपने खाते की पुष्टि करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए निर्देशों का पालन करें। प्रोफाइल चित्र जोड़ें। आपको अपनी प्रोफाइल चित्र अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। ये दूसरों को आपको facebook पर पहचानने में मदद करता है। अपनी प्रोफाइल पूरी करें। आप अपनी प्रोफाइल में और भी विवरण जोड़ सकते हैं, जैसे कि आपके कामकाज, स्कूल, वर्तमान शहर और एक छोटे से बायो। ये कदम वैकल्पिक है, लेकिन दोस्त और परिचितों को आपको आसानी से खोजने में मदद कर सकता है। दोस्त ढूंढें। facebook आपको आपके ईमेल संपर्कों और दी गई अन्य जानकारी के आधार पर दोस्तों का सुझाव देगा। आप इन लोगों को दोस्त के रूप में जोड़ने का विचार कर सकते हैं या इस कदम को छोड़ सकते हैं। अपने गोपनीयता सेटिंग्स सेट करें। आपकी पोस्ट और प्रोफाइल पर दिखाई देने वाली जानकारी को किसको दिखाई देगा, इसे नियंत्रित करने के लिए अपनी गोपनीयता सेटिंग्स को कस्टमाइज करें। आप आवश्यक होने पर इन सेटिंग्स को बाद में समायोजित कर सकते हैं। एक उपयोगकर्ता नाम facebook id बनाएं। प्रारंभिक सेटअप पूरा करने के बाद आप एक अनूठे उपयोगकर्ता नाम बना सकते हैं, जो कि आपके facebook id के रूप में कार्य करेगा। इसके लिए निम्नलिखित कदमों का पालन करें। अपनी प्रोफाइल चित्र पर क्लिक करें, जो कि ऊपर के बाईं कोने पर है, ताकि आप अपनी प्रोफाइल पर जा सकें। आपके कवर फोटो के नीचे आपको प्रोफाइल संपादित करें बटन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करें। बाईं साइड बार पर उपयोगकर्ता नाम पर क्लिक करें। आपके पसंदीदा उपयोगकर्ता नाम को दर्ज करें और facebook उसकी उपलब्धता की जांच करेगा। एक उपयोगकर्ता नाम को उपलब्ध पाने पर बदलते समय सहेजें पर क्लिक करें। मुबारक हो, आपने अब एक facebook id बना ली है, जो कि मूल रूप से आपके द्वारा चुने गए उपयोगकर्ता नाम की तरह कार्य करेगा। याद रखें कि facebook का जिम्मेदार उपयोग करें, उनके समुदाय मानकों और दिशानिर्देशों का पालन करें और अपनी गोपनीयता सेटिंग्स को संरक्षित रखने के लिए अध्ययन रखें।